अंजी प्यारे बच्चों नमस्कार नियू मलवा सीनियर स्कंडरी स्कूल की आपका स्वागत है आज हम कहानी करेंगे लालच का फल अंजी एक गाम में एक किसान रहता था बहब बहुत गरीब था उसके गर में उसकी पतनी बूड़ी माँ और पांच बच्चे थे उसके परिवार में दो समय का बोजिन भी नहीं बनता था प्रांतु वे बहुत दर्मात्मा था वे सादू संतों की बहुत सेवा करता था एक दिन एक सादू ने उसकी सेवा से प्रशन होकर कहा मांगो जो कुछ मांगना चाहते हो तो किसान ने कहा महराज मेरी हालत आप से शीपी नहीं है कुछ उपाई कीजिए जिससे मेरे परिवार की बुखमरी की हालत सुदर जाए महात्मा ने अपनी जोली में से हाथ डाला और एक मुर्गी किसान को देकर कहा लो बच्चा यह कोई सदार्न मुर्गी नहीं है यह सोने का अंडा देने वाली मुर्गी है यह हर रोज एक सोने का अंडा देगी किसान मुर्गी पाकर दन्य हो गया उसकी गरीबी तूर हो गई वह दीरे दीरे अमीर होने लगा सोने का अंडा पाकर उसका लालच बढ़ने लगा उसने सोचा कि क्यों ने मुर्गी के पेट में से अंडे एक ही बार से निकाल लिये जाएं ऐसा सोचते ही उसने चाकू से उसके पेट को चीड डाला अंडे तो क्या मिलने थे में मुर्गी से भी हाथ दो बैठा हांजी और पस्ता आने लगा शिक्षा है लालच पूरी बला है इसलिए हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए हांजी थैंक्स, have a nice day, stay home, stay safe